Hello friends, welcome to my channel Smart Learning Academy. In this video tutorial I am going to discuss about the Ramachandran plot. बात करते हैं Ramachandran plot के बारे में। तो एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था GN Ramachandran, ठीक है। उन्होंने क्या बताया कि दो वैल्यूज होती है जिनके थ्रू पेप्टाइड बॉन्ड में रोटेशन पॉसिबल होता है। Peptide bond basically, peptide bond की बात की जाए तो this is the peptide bond, okay. और ये जो एंगल होता है बेसिकली डबल बॉन्ड यहाँ पे कैरेक्टर होता है, और ये जो एंगल होता है वो होता है ओमेगा। इस जो ये एंगल होता है NC alpha, इसको बोलते हैं फाई, ठीक है। और C जो होता है, C जब C alpha से जुड़ा हो इस एंगल को बोलते हैं साई, ठीक है। अगर आपको याद करने में प्रॉब्लम हो तो CC स प्रोनाउंसिएशन होता है, उससे आता है साई, ठीक है। तीनों का स से प्रोनाउंसिएशन होता है। और अगर बात करें CC alpha, ये याद रखे रहिएगा कि CC alpha के बीच का एंगल होता है साई, NC alpha के बीच का एंगल होता है फाई, और CN जो होता है पेप्टाइड बॉन्ड का, उसके बीच का एंगल होता है ओमेगा। इसके बीच में जो रोटेशन पॉसिबल होता है वो -180 डिग्री से लेकर +180 डिग्री तक होता है। That means कि 180 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज से लेकर 180 डिग्री क्लॉकवाइज तक होता है। ओमेगा के बीच में जो रोटेशन पॉसिबल होता है आइदर 0 डिग्री और 180 डिग्री होता है, ठीक है। और सिमिलरली फॉर the Sai कितना होता है, -180 डिग्री से लेके +180 डिग्री तक पॉसिबल होता है, ठीक है। तो रामाचंद्रन ने क्या बताया कि जो कॉन्फ़िगरेशंस होते हैं बेसिकली प्रोटीन स्ट्रक्चर के, दो बेसिक सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स जिनकी बात की जाती है, अल्फा हेलिक्स और बीटा शीट की, तो उनकी जो वैल्यू होती है, उन्होंने एक प्लॉट डिजाइन किया था एल एलेनिन को लेके, ठीक है। क्या लिया था, एल एलेनिन अपने एक्सपेरिमेंट में लिया और इसके वेरियस कॉन्फ़िगरेशन को चेक किया कि किस साई और फाई वैल्यू पे अल्फा हेलिक्स आता है या बीटा शीट आता है। अगर अल्फा हेलिक्स और बीटा शीट की बात की जाए तो अल्फा हेलिक्स के दो फॉर्म होते हैं, ठीक है। पहला फॉर्म होता है right handed and second one left handed, ठीक है। पहला फॉर्म होता है right handed and second one left handed होता है। अगर बीटा शीट की बात की जाए, बीटा शीट एक होता है पैरेलल और दूसरा एंटी पैरेलल, ठीक है। तो उन्होंने बताया कि किस फाई और साई वैल्यू पे, फाई और साई वैल्यू पे alpha helix, right handed helix की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है और लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स की वैल्यू मैक्सिमम होती है। बीटा सीट की किस फाई और साई वैल्यू पे बीटा सीट की वैल्यू पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है। तो उसके बेसिस पे उन्होंने एक ग्राफ डिजाइन किया था जिसके बारे में देखते हैं हम। तो बात की जाए Ramachandran plot की, ठीक है, तो ये है Ramachandran plot किस amino acid के लिए, basically L type of amino acid के लिए। Don't be confuse, L type of amino acid और D type of amino acid अलग होते हैं। L type of amino acid का Ramachandran plot अलग होता है और D type of amino acid का Ramachandran plot अलग होता है। एल टाइप का ये Ramachandran plot होता है, डी टाइप का क्या होगा वो मैं बताता हूँ, ठीक है। तो L type of amino acid Ramachandran plot की बात की जाए तो एल टाइप में क्या होता है कि जो सेकेंड कोऑर्डिनेट होता है उसमें क्या होता है कि बेसिकली जो अपर राइट होता है वहां पे कौन सा होता है, लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, ठीक है। अगर लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स की बात की जाए, ठीक है, लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, तो इसमें फाई और साई की वैल्यू कितनी होती है, ठीक है, जो फाई की वैल्यू होती है वो होती है +47 डिग्री, ठीक है, और साई की वैल्यू +57 डिग्री, ठीक है। ये होती है लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स की value for the L alanine और L type of amino acid. अगर राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स की बात की जाए, ठीक है, तो उसमें फाई की वैल्यू होती है -47 डिग्री एंड साई की वैल्यू होती है -57 डिग्री, ठीक है। तो बेसिकली जो होता है कि वैल्यू जो होती है वो सेम होती है लेफ्ट और राइट हैंडेड हेलिक्स के लिए, बट क्या होता है कि जो लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स होता है वो यहाँ पाया जाता है, यहाँ पे लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स है और ये राइट हैंडेड हेलिक्स है लोअर लेफ्ट में, ठीक है, और अपर राइट में होता है हमारा लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स, ठीक है। और उसकी जो फाई की वैल्यू होती है राइट हैंडेड की निगेटिव में होती है दोनों फाई और साई, एंड लेफ्ट हैंडेड की फाई और साई दोनों पॉजिटिव में होती है। अगर बीटा सीट की बात की जाए, बीटा सीट की पैरेलल के लिए बोला जाए, ठीक है, अगर पैरेलल के लिए बोला जाए तो as the name suggest beta, B से प्रोनाउंसिएशन होता है, तो आपको याद करने के लिए बता दें कि बी से बीटा और बी से बोथ, ठीक है, मतलब both charges positive and negative, ठीक है। अगर दोनों चार्जेस पाए जाएं तो वो कौन से होते हैं, बीटा सीट। इनमें आप देखोगे हेलिक्स में या तो दोनों दोनों पॉजिटिव होंगे या दोनों के दोनों निगेटिव होंगे, बट बीटा में क्या होता है, अगर एंटी पैरेलल की बात की जाए, ये थोड़ा ऊपर प्रेजेंट होता है, किससे, पैरेलल से, ये पैरेलल है और ये एंटी पैरेलल है, ठीक है। तो फाई की वैल्यू की बात की जाए तो ये होता है 134 डिग्री माइनस और साई होता है +139 डिग्री, ठीक है। तो पैरेलल होता है, जो फाई की वैल्यू होती है -115 डिग्री, साई होता है +134 डिग्री। और एंटी पैरेलल बीटा सीट के लिए जो फाई की वैल्यू होती है -134 डिग्री और साई की वैल्यू होती है +139 डिग्री। ठीक है, तो ये जो Ramachandran plot है बेसिकली किसके लिए है, L type of amino acids के लिए। आपको ये वैल्यू याद रखना है। जो अपर, ये बेसिकली अपर कोऑर्डिनेट है, अपर राइट में क्या है, अपर राइट में हमारा L type of helix, upper left में बीटा सीट, लोअर लेफ्ट में हेलिक्स और लोअर राइट में कुछ भी नहीं होता। ठीक है, और Ramachandran plot में सबसे कम पाए जाने वाली amino acid की प्रोबेबिलिटी कौन कौन सी होती है, बेसिकली प्रोलीन। प्रोलीन एक ऐसा amino acid होता है जिसको Ramachandran plot में पाए जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा कम होती है। ठीक है, अगर बात करते हैं कि ये रहा अगर L type of Ramachandran plot, तो डी टाइप क्या होता है। CSIR के कई सारे क्वेश्चंस में आए हुए कि अगर D type of amino acid के लिए Ramachandran plot क्या होगा, या एक क्वेश्चन 2016 में पूछा गया है CSIR दिसंबर 2016 में कि D type of amino acid के लिए बीटा सीट कहाँ पे प्रेजेंट होगा। ठीक है, तो यहाँ पे एल टाइप के लिए कहाँ पे प्रेजेंट है, अपर लेफ्ट में। ठीक है, अब देखते हैं डी टाइप आप इससे कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, कैसे करना है आपको। ठीक है, बहुत इजीएस्ट वे में बता रहा हूं कि आपको सीधे सीधे कन्वर्ट करना है, वैल्यू सारी सेम होंगी, बस उनका साइन चेंज हो जाएगा। कन्वर्ट कैसे करना है, कोऑर्डिनेट ये रहे, इनको इंटरचेंज करना है। ठीक है, इनको इंटरचेंज करना है और इनको करना है। जब इधर करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बीटा सीट, यहाँ पे क्या आ जाएगा, राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, और यहाँ पे लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स। ठीक है, वैल्यू सारी सेम होंगी, बस जहां पे लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स की +47 और साई की वैल्यू +57 होती थी, यहाँ पे क्या हो जाएगी, -47 एंड -57 डिग्री। ये फाई है और ये साई है। अगर राइट हैंडेड की बात करें तो फाई क्या, साई क्या होगा, +57 और फाई +47। ये रहा राइट हैंडेड, क्योंकि ये पूरे के पूरे पॉजिटिव कोऑर्डिनेट में आ जाएगा। बीटा सीट वैल्यू इंटरचेंज हो जाएंगी, साइन बस। ठीक है, और किस कोऑर्डिनेट में आया डी amino acid के लिए, ये रहा डी amino acid. ठीक है, डी amino acid के लिए किस कोऑर्डिनेट में आ रहा है, ये लोअर राइट में आ रहा है। ठीक है, तो याद रखे रहिएगा कि डी amino acid के लिए Ramachandran plot डिफरेंट होता है और L amino acid के लिए Ramachandran plot डिफरेंट होता है। ठीक है, और कैसे कन्वर्ट करना है आपको बस इंटरचेंज करना है अल्टरनेट। ठीक है, तो this is the Ramachandran plot for the D type of amino acid और this is the Ramachandran plot for L type of amino acid. आप इजीली अब देख सकते हो कि कहाँ पे बीटा सीट है, कहाँ पे राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स है और कहाँ पे लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स है। और प्रोलीन एक ऐसा amino acid होता है जो कि Ramachandran plot में नहीं पाया जाता, या अगर पाया जाता तो सबसे लीस्ट प्रोबेबिलिटी होती है, ठीक है। So this is the overall about the Ramachandran plot.